holi ki rat किए जाने वाले महा उपाय के विषय में आप लोगों को बताता हूँ। होली की शाम को भगवान शिव के मंदिर में देसी घी का दीपक जलाना बहुत अच्छा माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि जो इस दिन भगवान शिव के मंदिर में देसी घी का दीपक जलाते हैं, उनके जीवन का दरिद्रता पूर्णतः नष्ट हो जाती है। घर में खुशहाली लाने और मन की शांति के लिए क्या उपाय करें? होली की शाम को चंद्रमा निकलने के बाद एक लोटे में जल लेकर उसमें सफ़ेद पुष्प डाल कर इसी जल से चंद्रमा को अर्घ देने से आपके मन को शांति मिलेगी तथा मानसिक शांति के लिए यह एक कारगर उपाय है तथा अपने घर वालों के लिए आप प्रार्थना कर सकते हैं। अच्छे स्वास्थ्य के लिए होली की रात को कोई सफ़ेद कपड़ा या दुपट्टा आदि पहन लें, माथे पर चंदन का तिलक लगाएं, फिर घर की छत या बालकनी में या किसी ऐसी जगह बैठ जाए जहां चंद्रमा की रोशनी पूर्णतः आ रही हो। इसके बाद आप चंद्रमा के मंत्र ओम सोम सोमाय नमः का 108 बार जप करें। इसके बाद हाथ जोड़कर भगवान से अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए कामना करें। जिन लोगों को व्यापार आदि में बाधा आ रही है, व्यापार में लाभ लेने के लिए होली की शाम को गुलाबी कमल पर बैठी हुई माँ लक्ष्मी के चित्र को सफ़ेद फूल, गुलाब का इत्र अर्पित करें। कारोबार लाभ के लिए प्रार्थना करें और किसी भी शुक्रवार के दिन इस इत्र को अपने संस्थान या जहां आपका व्यापार का स्थल है उस जगह आप स्थापित कर दीजिए और रोज़ इन्हें पूरे आदर के साथ आप प्रणाम करें और फूल चढ़ाएं। इससे आपके कारोबार की उन्नति होगी तथा व्यापार में लाभ मिलेगा। धन प्राप्ति के लिए स्फटिक की माला को गंगा जल या गुलाब जल से स्नान कराकर इस माला से 108 बार ओम श्रीम श्रीयै नमः मंत्र का जप आप करें। जप करने के बाद माला को पूजा स्थान पर ही रख दीजिए। फिर इस माला को शुक्रवार की शाम को आप गले में धारण करें। अगर शुक्रवार के दिन शुक्र की होरा में आप इसको धारण करते हैं तो वह बहुत विशेष लाभकारी होगा। इस माला को पहनकर कभी भी आप सोना ना सोए ना, रात को उतार कर ही इसको आप सोएं। सुबह स्नान के बाद पुनः इस माला को आप धारण करें। यह धन प्राप्ति का एक कारगर उपाय है। पति पत्नी या लव मैरिज या लव लाइफ में प्रेम को बढ़ाने के लिए होली की रात में आप राधा कृष्ण को गुलाब के फूलों की एक माला पहनाएं, दोनों को एक ही माला पहनाएं और भगवान से कामना करें कि आपके दाम्पत्य जीवन में जो भी क्लेश या मतभेद की स्थिति है उनको दूर करें। फिर माला पहनाकर आप उनके सामने बैठकर एक बार मधुराष्टकम अधरम मधुरम वदनम मधुरम मधुराधिपते रखिलम मधुरम, एक स्तोत्र होता है मधुराष्टक उसको कहते हैं, उसका एक बार पाठ करें और हाथ जोड़कर अपने जीवन में, अपने घर में प्रेम को बनाए रखने के लिए भगवान से कामना करें। वैवाहिक जीवन में प्रेम और मधुर संबंध बनाए रखने के लिए होली की रात को चावल की सादा खीर बनाएं, यानी उसमें मेवा आदि ना डालें और इस खीर का भगवान शिव को भोग लगाएं। इसके बाद पति पत्नी साथ मिलकर इस प्रसाद को खाएं। इसके बाद उस रात कुछ भी आप ना खाएं। जिन लोगों को संतान प्राप्ति की इच्छा है, होली की शाम को भगवान कृष्ण के मंदिर में या उनके चित्र के सामने घी के दो दीपक जलाएं और उन्हें माखन और मिश्री या श्रीफल का आप भोग लगाएं। इसके बाद कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः, इस मंत्र का, नहीं तो ओम क्लिंग देव की सुत गोविंदम वासुदेव जगतपते देहि मे तनयं पुत्रम त्वामहं शरणं गता, इस मंत्र का 108 बार जप करें। इससे आपकी कामना अवश्य पूर्ण होगी। कोई संपत्ति या मकान आदि आप जल्द पाना चाहते हैं तो होली की रात को लाल कपड़े पहने। उसके बाद हनुमान जी के सामने देसी घी का एक एक मुखी दीपक आप जलाएं। कम से कम 9 बार या 11 बार हनुमान चालीसा का पाठ करें और हनुमान जी से अपने संपत्ति या मकान आदि के लिए आप कामना करें। इससे आपकी कामना पूर्णतः संपन्न होगी। मुकदमा और कर्ज से छुटकारा पाने के लिए होली की रात को हनुमान जी के सामने एक मुखी वाला मिट्टी का दीपक, मतलब एक बत्ती वाला दीपक जलाएं। इसके बाद संकट मोचन हनुमा हनुमानाष्टक को आप पाठ करें। बाल समय रवि भक्ष लियो तम, तीनों ही लोक भयो अंधियारो, ताही सित्रोस भयो जग को यह संकट कहु सो जात न तारो। बेगी हरो हनुमान महाप्रभु जो कछु संकट होए हमारो, को नहीं जानत है जग में कपि संकट मोचन नाम तिहारो। इस हनुमानाष्टक को आप सभी जानते होंगे। इसकी पुस्तक गीता प्रेस गोरखपुर की किसी भी दुकान से आपको पाँच एक रुपये में मिल जाएगी। कम से कम 9 बार पाठ करें और भगवान से कामना करें। मुकदमे में विजय के लिए, कर्ज मुक्ति के लिए यह एक कारगर उपाय है।
होलिका दहन की पूजा और उसमें किए जाने वाले ये महा उपाय मैंने आप लोगों को बताए हैं। इन उपाय के द्वारा आपके जीवन में खुशहाली आएगी तथा माँ लक्ष्मी आप पर कृपा करेगी। आपके जीवन से दरिद्रता मूलतः होली में भस्म हो जाएगी। जय Maa Baglamukhi, श्री बगलामुखी सर्वदा सहाय।